नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर सतीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। केंद्र सरकार ने रबी के लिए 2020-21 के लिए 24 फसलों का मिनिमम सपोर्ट प्राइस घोषित कर दिया है। ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य वह होता है जिस पर सरकार किसानों से उनकी फसल को खरीद करती है। इसकी शुरुआत जब लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री थे उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी, तब गेहूं, सिर्फ गेहूं का ही हुआ था, चौवन रुपये प्रति क्विंटल गेहूं खरीदने की घोषणा हुई थी। सरकार किसानों से खरीद कर इसका भंडारण करती है, वह अनाज की कमी नहीं आने दी। तब मकसद ये था कि अगर अकाल पड़ जाए तो इसकी कमी नहीं आने दी जाएगी। फिर इसको राशन की दुकानों में गरीबों में सस्ते रेट पर बांटती है। अब तो फसल की पैदावार बहुत है, तो इसकी कोई कमी नहीं है। ये MSP का फार्मूला सन 2006 में डॉक्टर स्वामीनाथन आयोग ने अपनी रिपोर्ट में दिया था। उन्होंने ये कहा कि किसान को उसकी लागत का डेढ़ गुना प्रॉफिट मिलना चाहिए। तो उन्हें खर्चों को बताया कि भाई ये खर्चे जो है तीन स्तर पर होते हैं, बीज, खाद, दवाइयाँ, मजदूरी, डीजल, सिंचाई इत्यादि का खर्चा होता है। फिर वो खुद भी मेहनत करता है, उसका परिवार भी मेहनत करता है, उसकी भी एक अनुमानित लागत होनी चाहिए। इसको उन्होंने कह दिया एफ एल, और इससे पहले जो खर्चे थे उनको कहा ए टू। फिर मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है देना चाहिए सी टू के ऊपर। सी टू का मतलब कंप्रीहेंसिव कॉस्ट। इसमें उन्होंने सारे खर्चों के साथ, फैमिली लेबर के खर्चे के साथ ज़मीन का ठेका भी जोड़ दिया और जो हम खर्चे करते हैं उस पूंजी के ऊपर ब्याज भी जोड़ा। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस बनता है ये सी टू, सारे खर्चे, ठेका भी, लेबर भी, खाद बीज, दवाई भी और पूंजी का ब्याज भी। सी टू, सी टू क्यों आधा और मतलब डेढ़ गुना, तो ये होना चाहिए। लेकिन सरकार जो है हमारे को ज़मीन का ठेका और जो पूंजी हम लगाते हैं उसका ब्याज नहीं जोड़ती इसके ऊपर, सिर्फ ए टू और एफ एल का पचास परसेंट ही देती है, इसी का ही डेढ़ गुना देती है। ये A two plus F L, ये जो लागत होती है ये सी टू से काफ़ी कम होती है, क्योंकि इसके अंदर ना ठेका और ब्याज नहीं जुड़ा होता। अब मिनिमम सपोर्ट प्राइस की सिफारिश जो है ना, कृषि एंड किसान कल्याण मंत्रालय के अधीन एक संस्था होती है, कृषि लागत मूल्य आयोग, सी ए सी पी कहते हैं इसको, यही करता है और Government जो है फिर इसका ऐलान करती है। पिछले दिनों गेहूं का जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है पचास रुपये बढ़ाकर उन्नीस सौ पच्चीस से उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है, सिर्फ दो पॉइंट छः परसेंट ही बढ़ाया गया है। अच्छा, अब ये सरकार पता कैसे लगाती है कि भाई ये कैसे कितना बढ़ाना चाहिए, इसका भी एक फार्मूला होता है। केंद्र सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस लागू करने से पहले कई जगह से कई कई बातों का ध्यान रखती है, जैसे कि भी अलग-अलग हिस्सों से अलग-अलग फसलों के प्रति प्रति हेक्टेयर क्या लागत आई है, खेती का कितना कुल खर्च हुआ है, एक साल के अंदर क्या संभावित बदलाव आए हैं, प्रति क्विंटल अनाज उगाने की क्या लागत आई है, किसान को अनाज बेचने पर कितना पैसा मिला और चीज़ें खरीदने पर कितना खर्च हुआ, एफसीआई और नेफेड की स्टोरेज क्षमता क्या है, दुनिया के बाज़ार में उस अनाज की क्या मांग है, उपलब्धता क्या है और कीमत क्या है, अनाज के भंडारण पर कितना खर्च आता है, उसको लाने ले जाने पर खर्च और मंडी टैक्स कितना आता है। इन सब बातों को ध्यान में रखकर इसके आधार पर एक कीमत तय होती है और सरकार इसका मिनिमम सपोर्ट प्राइस का ऐलान करती है। अब इस सारे में राज्य सरकारों का भी बहुत बड़ा रोल होता है। राज्य सरकारें अपनी यूनिवर्सिटी से, एग्रीकल्चर इकोनॉमिस्ट से उत्पादन की लागत का आकलन करवाते हैं व केंद्र सरकार को उसके हिसाब से मिनिमम सपोर्ट प्राइस डिक्लेयर करने का अनुरोध करते हैं। अब इसी साल यूपी सरकार ने सीएसीपी को अपनी भेजी रिपोर्ट में कहा था कि सी टू के हिसाब से गेहूं की उत्पादन लागत जो है ना पंद्रह सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल बनती है, इस हिसाब से मिनिमम सपोर्ट प्राइस तेईस सौ चालीस रुपये होना चाहिए। पंजाब ने कहा कि हमारी उत्पादन लागत अठारह सौ चौंसठ रुपये बनती है, यहाँ पर तो पच्चीस सौ से ऊपर होना चाहिए। हरियाणा सरकार ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि हमारे यहाँ पर गेहूं की लागत जो है सत्रह सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल बनती है, सत्रह सौ पाँच का डेढ़ गुना लगा लो, ये भी चौबीस सौ पच्चीस सौ रुपये के करीब जाके बनता है। तो इसी हिसाब से गेहूं का मिनिमम सपोर्ट प्राइस उत्पादन लागत का डेढ़ गुना नहीं है। धान में भी सिर्फ तिरपन रुपये बढ़ाए गए थे। अगर सी टू का फार्मूला होता, पूंजी पर ब्याज और ठेके की लागत बीच में जोड़ी होती, उसका डेढ़ गुना होता, तो धान की जो है ना मिनिमम सपोर्ट प्राइस तेईस सौ चौबीस सौ रुपये होती। खर्चे बहुत बढ़ गए हैं, डीजल बढ़ गया है, लेबर बढ़ गया है, कृषि यंत्र बहुत महंगे हो गए हैं, कहाँ जाए। तो दोस्तों डिटेल में बताने की कोशिश की है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.